यहाँ पर IGNOU के जितने विद्यार्थी आज क्या तेईस मई 2022 से तो IGNOU की तरफ से कुछ important notification, इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ डिस्कस करने वाला जो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट आपके जून 2021 के एग्जामिनेशन से रिगार्डिंग, प्लस में आपके Assignment से रिगार्डिंग, जो बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी मेरे को Assignment रिजल्ट और प्लस में grade carde से रिगार्डिंग कमेंट कर रहे थे, उसकी क्वायरी मैं सोल्व करने वाला हूँ और हर एक क्वायरी को इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करूँगा। प्लस में हॉल टिकट में क्या क्या चेंजेस की जाएगी, कौन कौन विद्यार्थी एलिजिबल इसके लिए और आपका Exam mode कौन सा होने वाला है, और जिस विद्यार्थियों की जो एग्जामिनेशन जो वैलिडिटी है, मतलब कोर्स की जो वैलिडिटी है तीन साल चार साल जितनी, अगर उसकी डेट ख़त्म हो गई है तो क्या उसकी डेट को एक्सटेंड किया जाएगा नहीं किया जाएगा, उसके ऊपर भी इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करने वाला हूँ। जिन विद्यार्थियों को प्रमोशन ऑफर किया गया था बट क्या उनके मार्क्स जो है मतलब नंबर है वो अपडेट नहीं किए गए, कैसे उनके नंबर अपडेट किए जाएंगे और कैसे अपडेट होगा, क्या उसके लिए आपको आपके रीजनल सेंटर पर विजिट करना होगा, किस प्रकार से ये प्रॉब्लम सोल्व हो सकती है, एक एक करके मैं सारी क्वेरी को आपको दूर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ आपका हॉल टिकट की। हॉल टिकट जो आपका रिलीज़ होगा, जैसे कि मैंने इससे पहली वाली वीडियो में मैंने कंफर्म कह दिया गया था, बट ये कंफर्म ये नहीं कि आपका हॉल टिकट कब तक रिलीज़ होगा, क्योंकि एग्जाम जो होगा वो डिले भी हो सकता है, कोई कंफर्म इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि 2021 की तरह क्या पता फिर से आपके एग्जाम हो वो डिले हो सकते, कोई कह नहीं सकता। क्योंकि 2021 में क्या होता है, 2021 में कोविड की वजह से आपके एग्जाम डिले कर दिए गए थे दिसंबर में, फिर उसके बाद फाइनल क्या आपके मार्च में एग्जाम कंडक्ट किए गए थे। इस बार भी हो सकता है अगस्त अक्टूबर तक आपके एग्जाम डिले कर दी जाए। फिर उसके बाद करते हो आपका Assignment सबमिशन की, बहुत सारे ऐसे विद्यार्थियों ने अभी तक Assignment सबमिट नहीं किया, दिसंबर के ऑलमोस्ट सभी विद्यार्थियों ने सबमिट कर दिया, बट जून 2022 सेशन के जितने विद्यार्थी जिसके लास्ट डेट क्या 30 मई रखी गई IGNOU की तरफ से, अगर 30 मई 2022 तक के अपने Assignment को सबमिट नहीं करते हो that means क्या उसकी डेट को एक्सटेंड नहीं करेगी IGNOU दोबारा से, ठीक है। तो 30 मई 2022 की लास्ट डेट है, जिन विद्यार्थियों ने अभी तक Assignment सबमिट नहीं किया तो जल्दी जल्दी अपने Assignment को सबमिट कर दो। जिन विद्यार्थियों का Assignment रिजेक्ट हो चुका है या फिर पेंडिंग में रखा गया, जैसे आप अपने एनरोलमेंट नंबर को Assignment जो स्टेटस वहाँ पर मेंशन करते हो वहाँ पर पेंडिंग शो होता है, that means क्या आपका स्टेटस क्या इन फ्यूचर मतलब आगे नेक्स्ट अपडेट में आपका अपडेट हो जाएगा, उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बट बार बार यही शो हो रहा है तो आप अपने रीजनल सेंटर पर विजिट कर करके वहाँ पर अपनी क्वेरी पता कर इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो। रिजल्ट की बात करूँ, बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी जिनका क्या बहुत ज़्यादा कम नंबर आए हैं, और उस बाद थर्टी सिक्स कॉन्वोकेशन जो हुआ था उस थर्टी सिक्स कॉन्वोकेशन में बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी जिनकी डिग्री अभी तक प्राप्त नहीं हुई, जिन विद्यार्थियों की डिग्री आ चुकी है that means अच्छी बात है, अगर नहीं आई है तो आप अपनी रीजनल सेंटर पर विजिट कर करके अपनी क्वायरी पता करके अपनी डिग्री को प्राप्त कर सकते हो। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया होगा, अगर रजिस्ट्रेशन किया है तो अच्छी बात है, नहीं किया उसके लिए आपको फिर से एक बार मौका दिया जाएगा। और अगली मैं बात करूँ आपका grade card स्टेटस की, grade card स्टेटस भी बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी जिनका स्टेटस अभी तक अपडेट नहीं हुआ तो उसके लिए आपको वेट करना होगा। और आपके नंबर कम आए तो आपके revolution के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब मैं बात करता हूँ आपका एग्जाम जो पैटर्न होला, जिस प्रकार से इक्कीस में मैटर फंस गया था। मैटर ये फंसा था कि जो आपके एग्जामिनेशन को लेकर क्या ऑनलाइन मोड में होगा, ऑफलाइन मोड में होगा, ओपन बुक ओपन बुक मतलब ओ बी मोड में कंडक्ट करवाएगी IGNOU या फिर क्या ब्लेंडेड मोड में, क्योंकि यूजीसी ने सभी यूनिवर्सिटी को तीन ऑप्शन दे रखे हैं। सबसे पहला ऑफलाइन मोड में, दूसरा अगर ऑफलाइन मोड में नहीं करवा पाती है तो ऑनलाइन मोड में, दैट मीन्स क्या ओपन बुक एग्जाम हो सकता है, या फिर तीसरा ऑप्शन है ब्लाइंडेड मोड में। ये तीन ऑप्शन है IGNOU जो कंडक्ट करवा सकती है, बट डिपेंड करता है IGNOU किस मोड में कंडक्ट करवाती है। वैसे तो IGNOU हमेशा से अपनी मान मनमानी करती हुई आई है और हमेशा से आपके जो एग्जाम जो कंडक्ट किए आते हैं वो हमेशा से ऑफलाइन के थ्रू ही होते हैं और ऑफलाइन के माध्यम से ही होंगे। इस बार भी यही चांसेस है। बट यहाँ पर एक ऑप्शन ये आया है कि IGNOU ने जो ओ डी एल में जितने कोर्सेज जिन विद्यार्थियों ने एडमिशन लिया ओ डी एल में, उनके एग्जाम किस मोड में कंडक्ट करवा सकती है। तो बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं जिनको यूजीसी की तरफ से अप्रूवल किया गया, इसमें साफ साफ क्लेरिफाई किया है कि जिन विद्यार्थियों ने ओ डी एल में कोर्स एडमिशन लिया है वो उनके हो सकता है कि ऑनलाइन मोड में एग्जाम कंडक्ट किया जाए। बाकी अनदर कोर्सेज की बात करो, अनदर कोर्सेज की मैं कह नहीं सकता कि जो आपके एग्जाम है कि ऑनलाइन मोड में ही होंगे या फिर ऑफलाइन मोड में होंगे, कोई कंफर्म नहीं कह सकता, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ आपका जो डेट शीट जो आएगी ना, डेट शीट, या फिर जिन विद्यार्थियों को प्रमोशन ऑफर किया गया था, या फिर जिन विद्यार्थियों को 2019 सेशन के विद्यार्थियों उनके जो एग्ज़ाम नहीं हो पाए थे, या फिर जिन विद्यार्थियों की जो लास्ट मतलब कि वैलिडिटी है, जिनका चार साल का कोर्स है या फिर तीन साल का कोर्स है या दो साल का कोर्स है, अगर उस कोर्स वो टाइम ड्यूरेशन ख़त्म हो गया तो इसकी वैलिडिटी वो एक्सटेंड करेगी नहीं करेगी, क्या सिचुएशन है। क्योंकि 2019 जिन विद्यार्थियों ने 2019 में एडमिशन लिया तो उन विद्यार्थियों की लास्ट वैलिडिटी होगी जून में। तो जून में अगर जून में भी वो पास आउट नहीं कर पाते हैं तो क्या उसकी वैलिडिटी ख़त्म हो जाएगी, क्या उनके फिर से एग्ज़ाम देना पड़ेगा, क्या सिचुएशन है। तो यहाँ पर मैं बता दूँ उसकी टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, आपकी वैलिडिटी को बढ़ाया जाएगा, क्योंकि IGNOU में साफ साफ ये मेंशन कर रखा है कि आप क्या है कि एक साल के बाद जिन विद्यार्थियों का दो साल का कोर्स है वो तीन साल के अंदर अंदर में कोर्स ख़त्म कर सकता है, ठीक है। तो ये वैलिडिटी उसकी वैलिडिटी बढ़ाया जाएगा। और डेट शीट की बात करूँ, डेट शीट आपका क्या है, एक मंथ पहले अगर एक टेंटेटिव डेट शीट आती है, टेंटेटिव डेट शीट आपको एक महीने पहले इन्फॉर्म कर दी जाएगी। एग्जामिनेशन पैटर्न होगा वो एमसीक्यू में होगा, एमसीक्यू और या फिर थ्योरेटिकल में होगा। कुछ ऐसे कोर्सेज होते हैं जब आपको हॉल टिकट रिलीज़ कर दिया जाएगा, वहाँ पर सबसे नीचे कॉर्नर में वहाँ पर मेंशन आएगा कि इन इन कोर्सेज के जो एग्जाम जो होगा वो एमसीक्यू पैटर्न होने वाला है, और बाकी जो अनदर कोर्सेज है ना उन सभी के एग्जाम होने वाले हैं वो क्या है थ्योरेटिकल बेस में होने वाला है। उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो पूरी गाइडलाइंस अवेलेबल हो जाएगी। बट अभी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है, क्योंकि अब हमारे पास एक दो महीने रह रहे हैं, एक दो महीने में अगर आपके एग्ज़ाम हो जाते हैं दैट मीन्स हो ही जाते हैं। अगर आपके एग्ज़ाम नहीं होंगे ना, जाहिर सी बात है इस, इस एग्ज़ाम अगर डिले कर दिया ना तो फिर से 2021 सेशन की तरफ फिर से आपको क्या है साल आपका बर्बाद होगा। ये लिख के ले लो और इस प्रकार से और फिर से आपकी लाइफ के साथ खिलवाड़ किया जाएगा। तो मैं नहीं चाहता फिर से वही क्रिटिकल सिचुएशन फेस करनी पड़ी जिस प्रकार से एक 2021 सेशन में फेस करनी पड़ी। इस बार जो होना चाहिए एग्ज़ाम जो होना चाहिए वो टाइम पर होना चाहिए, चाहे किसी भी सिचुएशन में हो, चाहे कोविड पेंडेमिक में हो या फिर चुनावी अवस्था में, कोई सी भी सिचुएशन में एग्ज़ाम टाइम पे होना चाहिए बस।
आपकी एग्ज़ाम डिले नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इससे यार और भी बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी जो कि जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं जिनकी डिग्री वहाँ पर यूज़फुल है, और बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी जो कि नेक्स्ट कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो एडमिशन नहीं ले पाते हैं और उनका साल भी बर्बाद हो जाता है, उनका समय भी बर्बाद हो जाता है, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता अगर आपका किसी प्रकार की क्वेरी हो ना, आप एग्जामिनेशन से रिगार्डिंग, Assignment से रिगार्डिंग, आपका Assignment रिजेक्ट हो चुका है या फिर आपको Assignment नहीं मिल रहा है, तो आपके कमेंट सेक्शन में लिख के दो, मैं उस क्वेरी को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा पूरी। तो आज के लिए धन्यवाद। अगर फिर भी किसी प्रकार की क्वेरी होती है ना तो आपका कमेंट सेक्शन में सकते हो। और हाँ, मेरे को Instagram और ट्विटर पर प्लीज़ फॉलो कर लो एक बार, जिससे कि और भी कोई अपडेट हो, नई अपडेट IGNOU से रिगार्डिंग और नई अपडेट के लिए आपके वहाँ पर भी मिल सकती है आपको।